हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके Teaching Guru चैनल में। आज की वीडियो में गाइज हम बात करेंगे जो नोटिफिकेशन आ चुका है General Insurance Corporation of India की तरफ से, ठीक है, जिसमें आपकी वैकेंसीज आ चुकी हैं, ठीक है, जो आपकी पोस्ट आ चुकी है ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन वाला कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल है, जो आपकी 85 ऑफिसर की आपकी वैकेंसीज है, ठीक है गाइज। नेक्स्ट जान लेते हैं इससे रिलेटेड क्या क्या आपकी रिक्वायरमेंट रहेगी, ठीक है। जैसे आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म है ऑफिसर के, असिस्टेंट मैनेजर का जो स्केल वन रहेगी आपकी, ठीक है, इसमें आपके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हो गए तेईस दिसंबर से इसके फॉर्म है जो गाइज ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएंगे। सभी कैंडिडेट ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। जो इसकी लास्ट डेट रहेगी फॉर्म सबमिट करने की बारह जनवरी तक आप सभी कैंडिडेट है जो इसका, ठीक है, फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। जो आपका एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाएगा गाइज वो आपका फरवरी में होगा, ठीक है। उसके बाद आपके जो एडमिट कार्ड है वो आपके टेन डेज़ पहले आ जाएगी एग्ज़ाम डेट से। आप सभी कैंडिडेट ऑफिशियल वेबसाइट से अपना एडमिट कार्ड है जो डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप वैकेंसी दे रख सकते हैं। सबसे पहले आपका यहाँ पर जो डिसिप्लिन रहेगा, ठीक है, जो आपकी स्ट्रीम है यहाँ पर मेंशन की गई है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपकी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पर मेंशन की गई है। जैसे आपकी स्ट्रीम है हिंदी, हिंदी से रिलेटेड आपकी टोटल वन वैकेंसीज है, जिसमें पोस्ट ग्रेजुएशन है जो आपकी हिंदी और इंग्लिश, ठीक है, आपका ओनली वन सब्जेक्ट होना चाहिए ग्रेजुएशन से रिलेटेड, ठीक है, और पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए आपकी हिंदी या इंग्लिश में से, ठीक है। इसमें आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स वाला कैंडिडेट है जो एलिजिबल है। अगर आप एस सी एस टी हैं तो आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, ठीक है गाइज। उसके बाद आपकी जैसे जनरल की वैकेंसीज है टोटल सिक्सटीन है, जिसमें ग्रेजुएशन वाला कैंडिडेट है जो इस फॉर्म को फिलअप कर सकता है, या आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन हो या एम बी ए वाला कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल है। उसके बाद आपका स्टैटिक की टोटल सिक्स वैकेंसीज है। उसके बाद आपकी इकोनॉमिक्स में टू वैकेंसीज है, ठीक है, जो आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन है वो आपकी इकोनॉमिक्स से रिलेटेड होनी चाहिए। फिर आपकी लीगल की टोटल सेवन वैकेंसीज है, ठीक है, इसमें ग्रेजुएशन वाला कैंडिडेट है जो इसके लिए एलिजिबल है। फिर आपकी एचआर में टोटल आपकी सिक्स वैकेंसी है। फिर आपकी इंजीनियर में टोटल इलेवन वैकेंसीज है, यहाँ आपके सब्जेक्ट वाइज अलग अलग दी गई है, ठीक है। इसमें एम टेक वाला कैंडिडेट है जो इसके लिए एलिजिबल है, या आपकी बैचलर डिग्री हो जो बी टेक आपकी, ठीक है, उसमें आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स चाहिए गए, ठीक है गाइज। तो ये आपकी वैकेंसीज थी। जैसे IT की यहाँ पर आप वैकेंसी देख सकते हैं, इसमें टोटल नाइन है, ठीक है। इंश्योरेंस में आपकी सेवनटीन है, मेडिकल की आपकी टू है। तो ये आपकी वैकेंसीज मेंशन की गई है। साथ में इसमें जिसमें आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन चाहिए आपके साथ में पोस्ट ग्रेजुएशन जो क्वालिफिकेशन मेंशन की गई है। अगर आपकी जैसे मेडिकल एम बी बी एस की है तो इसमें आपके ग्रेजुएशन वाले जो कैंडिडेट है इसमें अप्लाई कर सकते हैं, जो भी आपकी पोस्ट है। टोटल जो आपकी ये ऑफिसर की पोस्ट है एटी फाइव है, ठीक है गाइस। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं जो नेक्स्ट जान लेते हैं इसकी क्या एप्लीकेशन आपकी जो फीस रहेगी। ठीक है, अगर को फिर भी आपको कोई भी इशू है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दीजिएगा। जर्नल में जो आपकी टोटल वैकेंसीज है थर्टी फाइव है, एससी के लिए ट्वेल्व है, एसटी के लिए सिक्स है, ओबीसी में आपकी सिक्स है। ठीक है गाइज, इसमें जो आपकी एज लिमिट रहेगी इक्कीस से लेकर थर्टी ईयर वाला कैंडिडेट है जो इसके लिए एलिजिबल है। ठीक है, जिस भी कैंडिडेट की मैक्सिमम थर्टी है तो वो सभी कैंडिडेट अपना फॉर्म है फिलअप कर सकते हैं। जो आपकी पे ऑफ स्केल रहेगी पैंतालीस हज़ार पर मंथ आपकी पे ऑफ स्केल रहेगी। ठीक है गाइस, जो आपकी सिलेक्शन प्रोसेस है यहाँ पर आपके सेंटर दिए गए हैं, जो आपका एग्जाम सेंटर रहेगा। ठीक है, यहाँ से सभी कैंडिडेट अपना स्टेट वाइज सिटी चेक कर लें और यहाँ से अपना देख के, ठीक है, अप्लाई कर सकते हैं। जो आपका ऑफिशियल में जो आपका एग्ज़ाम होगा, जैसे पेपर वन होगा, ठीक है, जिसमें आपकी हायर ऑर्डर रीजनिंग एबिलिटी आएगी, थिंकिंग आपकी फोर्टी मार्क्स की होगी, जो वन क्वेश्चन आपका वन मार्क्स का रहेगा। उसके बाद आपका पार्ट टू में जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होगा, रीजनिंग होगी और इंग्लिश रहेगा। ठीक है, जो रीजनिंग होगा आपकी ट्वेंटी मार्क्स की और इंग्लिश आपकी ट्वेंटी फाइव मार्क्स की। ठीक है, फिर आपके जनरल अवेयरनेस आपकी ट्वेंटी मार्क्स की रहेगी, मैथ और आपका कंप्यूटर लिटरेचर रहेगा आपका फिफ्टीन का। फिर आपका पार्ट सी होगा, इंग्लिश का होगा एसे, जिसमें आपका कंपैरिजन पैसेज होगा थर्टी मार्क्स का, टोटल आपका वन फिफ्टी मार्क्स का, ठीक है होगा। उसके बाद जो हिंदी ऑफिसर हो गए उसका आपका यहाँ पर पार्ट वन और पार्ट टू, पार्ट थ्री का आपका सिलेबस दिया गया है, आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। ठीक है गाइस, ये नोटिफिकेशन की पीडीएफ चाहिए तो ये आपको व्हाट्सएप ग्रुप पे अवेलेबल मिल जाएगी, वहाँ से सभी कैंडिडेट अपना चेक कर सकते हैं। आप इंग्लिश या हिंदी जिस भी ऑफिसर में अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक है, उसमें से आपको एक सेलेक्ट करना होगा, उसी के हिसाब से आपको एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करनी होगी। ऑनलाइन आप फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching, all the best.